सच में करने में इतना मज़ा आता यह देखो कितनी स्टीप है कि यहां से देखने के लिए निगिरानी और यह रखने के लिए अज मैं हूँ निवाई जिला टॉक और आज मैं हूँ रखतांचल परवत पर चड़ाई करेंगे आज निवाई शहर की स्टापना आज से 400-400 पहले स्टापना हुई थी संग्राम सिंग के पिता जुजार सिंग निवाई शहर की स्टापना करें थी वो देखो नग करो हीरा रखतांचल परवत सबसे टौप पर चलेंगे उदर आ से रहे हैं है और आपको मिलते हैं उदर चाले तो इदर से हैं रास्ता है चलते हैं अब उपर चलेंगे चड़ाई करेंगे उपर तक पहुचेंगे अभी सुबह के स्रिफ साड़े तब इतनी गर्मी हो रही है क्योंकि सन पूरा सिर्प आ चुगा है थोड़ी इदर से स्टेर्स और यह सब नहीं है रसे जाना पड़ेगा और आपको पता है कि जो पहाड़ है यह मांटेंस जो होती है पत्थर बत्थर यहां से निकलते हैं जो इस देखो इदर स्टेर्स नहीं है तो यह से चड़ना पड़ रहा है इसके उपर आप इसके उपर ट्रैकिंग करने ही पड़ रही है वरब मुस्किल है कैमरे पकड़ने में थोड़ी मुश्किल हो रही है आप देख सकते हैं इदर से थोड़ी इस साइड पीछे रेती रेत के टीले हैं अभी तो उपपर चलते हैं अगर उपपर चड़ते वक्त अगर कोई नीचे गिरा तो फिर गया हो यह मान लो बड़ा बहुत उपर आ चुगे ना इसलिए कि गाईज अब उपर पहुंच चुगे थोड़ा मतलब देखो पार से कितने उपर आ चुगे नीचे से इतना कि अभी सुबह ही हो रही है तब भी इतनी धूप पड़ रही है देखो आप असीने देख सकते हैं पूरा कि लिए कर चुका हूं निंचे देख सकते हैं आप वहां से में आये थें लिए थोड़ा सोचा कि में थोड़ा रहेस्ट लेलूं यहां पर रुक के उपर कि तरफ चलेंगे अभी थोड़ा बहुत थोड़ा नीचे से आए उससे थोड़ा ज्यादा ही वहां से फिर उपर से पूरा व्यूव लेंगे अप पूरे निवाई शेयर का करने में इतना मज़ा आता है जैसे हम पहाड वाड की चड़ाई और मैं फर्स्ट बार आया हूं किसी भी पहाड पर क्योंकि मैं आस्ता किसी हिल स्टीशन पर भी तक नहीं हूं इसलिए मज़ा तो बड़ा आ रहा है उपर आके अभी थोड़ा ऐसा लग रहा है जैसे उपर से दून दून सी लग रही है उपर जाके पूरा व्यू लेंगे एक बार कि यह देखो कितनी स्टीप है कि इधर से चलना पड़ेगा कि यह देखो कि इधर से कि इधर से निकलो कि इधर से निकलो कि इधर तो गाइस आल्मोस्ट पहुंची चुके है हाला तो थोड़ी टाइट होगी है क्योंकि पहले जमा जमा के रखने पट रहे हैं अब यहां से व्यू देख सकते हैं इससे थोड़ा और उपड़ चलेंगे यह देखो कम से कम 400 400 पुराना किला आई यह जो पूरा पत्थरों से बना हुआ है अभी हम इतना उपर आये तो इतना ठक गए इतना देख पसीने और उस जमाने में भी इतनी हाइट पे किले बनाया जाते थे जब मतलब कोई सब्सक्राइब अभी रिसोर्स नहीं हुआ करते थे तब भी देखो और अभी तक चल रहे हैं चारद साल होगे अभी में गेट को क्रॉस कर चुके हैं हो हाला सच में टाइट होगी है कि ट्रेकिंग असान नहीं है तो देख लिए आज क्योंकि पहले बार करें मैंने और पहले बार में पता लग गया मैं को हुआ है जब देखो कि इतनी देर बाद जाके उपर अब स्टेट्स में लिए और अब टॉप वाले पहुंच चूक हूं मैं तो गाइस मैं उपर पहुंच चुका हूं उपर और आप यह पीछे देख रहे हैं जो यह रेतिले ही रेतिले ठीले कि इनको निवाय का रिगिस्तान भी का जाता है और यह रख्तांचल प्रवत है इस तरफ सिटी है और इस तरफ बस्ती है जो कच्छी बस्ती जिसे बोलते ना वह एधर देखो दूर दूर तक यही बसा हूआ है अब हम वहां पहुंच चुक है जा राजा जो उथे स्नान करा करते थे उसे कुंड बोलते हैं यह देखो अभी तो यह सूखा हुआ है यह देखो यह राजा का है और रानी के लिए दूसरा कुंड है स्विमिंग पूल बोल सकते हैं एक तरीके सावस को चलो चलते हैं आगे की तरफ और और यह रानी का कुंड है देख सकते हैं भी तो पूरे बस अब सेशी बचे हैं इसे कवर किया हुआ है अब यह जो किलाविला जो बनवा रखा था वह है यहां से देखने के लिए निगरानी और रखने के लिए अब यह देखो एक लेगे चारों तरफ की जो दिवार है यहां से घीर रखी है अब मैं बिल्कुल टॉप पर जैसे आप देख सकते हैं अब मैं आपको पूरा व्यू दिखाता हूं यहां का जो पूरी निवाई जो शिटी है उसका तो मैं आपको पहले बता चुका हूं कि जो निवाई की स्थापना आसे 400-400 साल पहले करी गई थी पहले सहस्मल राजा पहले सहस्मल निवाई के राजा हुआ करते थे और नरू का साथ सकते वो फिर बाद में यहां पर राजा हुआता है साशन करने के लिए और फिर उन्होंने जो उनकी जो कैपिटल थी वो जिलाई को बनाया उदर आगे अभी थोड़ा बहुत बलरी है से आप देख नहीं सक पर कितना हमें टाइम लगा आधा घंटा लगा चड़ने में आधे घंटे से थोड़ा कम बीच्वें थोड़ा बहुत रेस्ट भी लिया पर सब बढ़िया रहा चला मिलते हैं आपको नेक्स्ट लॉग में बाइस के लिए